तो ये वीडियो रहने वाली है UFC 303 की recap और reaction वीडियो बट उससे पहले अगर हम इस card को देखें तो starting में इस main card की fights काफी average fights जारी थी बट फिर उसके बाद co-main और specially main event ने इस पूरे card में जान डाल दी also क्योंकि 303 का card एक pull out card है तो literally fight के 3 या फिर 4 hours पहले ये पता लगता है कि Brian Ortega fight से बाहर हो चुका है उसे hospital जाना पड़ा बट यहाँ पर आता है Danny के का एक gangster move जहाँ पर fight को सिर्फ 3 या फिर 4 गंटे बचे थे और वो ये fight करने के लिए accept कर लेता है whereas prelim card के बारे में भी बात करें तो इस prelim card में थी तो सिर्फ 4 fights बटे 4 ही fights बहुत अच्छी गई है न्यू अपकमिंग fighter और जिसके बीचे अब hype generate हो रही है यानि कि Peyton Talbert वो अपनी fight को win कर जाता है सिर्फ 19 seconds में जिदर वो यानि इस गमोरी को knockout कर देता है तो बैंट वेट फाइटर पेटन एलबेट के बारे में अभी काफी लोग बात कर रहे है वो अब 9-0 undefeated fighter है और definitely आने वाले सालों में ये fighter टॉप रैंक फाइटर बनने वाला है अल्सो इस प्रीलिम की में इवेंट में जो पाइटर वापिस आ चुका है जहां पर वो अंडर वन मिनेट में ही बैरियल्ट को knockout कर देता है और ये knockout इतना बुरा था कि काफी टाइम तक बैरियल्ट आउट कोल्ड ग्राउड में पड़ा हुआ था तो brutal knockout by Joe Piper और Jack Hermanson से हारने के बाद जो भी उसकी hype destroy हुई थी उससे कुछ hype उसने थोड़ी सी regain कर लिये और अगर वो ऐसी अपने opponents को knockout करता रहा तो definitely उसकी hype वापिस आने वाली है और अब moving on to the next fight जहांपर इस card की opener fight में Ian Gary MVP को beat कर देता है by 29-28 unanimous decision fight से पहले मुझे ऐसा लग रहा था कि ये fight entertaining होने वाली है बट actually में जब ये fight होती है तो ये fight बहुत ही boring गई Ian Gary ने इस fight में completely अपने fighting style को ही change कर दिया जहांपर round 1 onwards ही उसने start कर दिया MVP के साथ grapple करना उसे ground में लेके जाके submission attempts करना और basically Michael Page को ground में hold करके रखना क्योंकि जब भी ये fight standing बनी है तो Michael Page वहाँ पर काफी big shots को land कर रहा था जिनका answer Ian Gary के पास था ही नहीं अभी मैं social media में देख रहा हूँ कि काफी लोग ये बोल रहे हैं कि Ian Gary fraud check हो चुका है बट इसको लेकर मेरी यहाँ पर opinion है कि not only Ian Gary बट also Michael Page भी इस fight में fraud check हुआ है एक side Ian Gary है जो अपनी striking के लिए जाना जाता था पर इस fight में वो Michael Page से इतना जादा slow था कि जब भी Michael Page ने उसके उपर 25 को land किया है तो Ian Gary के पास इतना भी time नहीं था कि वो at least उसे try भी करे counter करने की तो जितना fast हम Ian Gary को अपनी feet में समझते थे actually में वो इतना fast नहीं है और अगर उसके सामने कोई blitz करके अपने distance को close करता है तो जैसे कि हमने इस fight में देखा कि Ian Gary को feet में भी काफी trouble आती है अब दूसरी side Michael Page की भी बात करें तो जैसे मैंने पहले का कि इस fight में सिर्फ Ian Gary नहीं बलकि Michael Page भी exposed हुए है क्योंकि जो fighter एक striker से take down हो रहा है almost round one में submit हो रहा है और overall जब हम देखते हैं तो वो Ian Gary से ground में control हो रहा था और ये Michael Page के लिए good look नहीं है और चाहता था कि वो Ian Gary के बाद कमारू उसमान के साथ fight करे बट जिस वे से वो Ian Gary से ground में control हुए है उससे तो ही अपनी game को छोड़ कर एक wrestler बन जाता है जहांपर round one में मैं उसे credit दूँगा क्योंकि जब वो fight को ground में लेके गया तो वो काफी close आ गया था Michael Page को choke out करने में बट फिर उसके बाद जैसे जैसे ये fight आगे बढ़ते रहती है हमें ये चीज़ realize होती है कि Ian Gary ने इस wrestling approach को अपने punches land की होंगे whereas Michael Page यहाँ पर काफी अच्छे से अपना blitz कर रहा था और वो Ian Gary से इस fight में बहुत ही ज़ादा fast था जहांपर काफी बार उसने Ian Gary के उपर overhand right punch को connect किया है और Ian Gary इसको change करने के लिए कुछ भी नहीं कर पा रहा था round 3 भी अगर हम देखें तो Ian Gary इस round को इसलिए जीता क्योंकि approximately last के 2 minutes उसे back मिल जाती है Michael Page की और क्योंकि उसे back का control मिला था जो थोड़ी सी ज़ादा dangerous position होती है तो इसलिए वो इस fight को win कर जाता है decision से but of course मेरी opinion में ये fight बहुत ही जादा boring गई है जहाँ पर moving on to the next fight तो ये fight थी women's bantamate division की जिदर मेसी शिशान मायरा ब्युनो सिल्वा को beat कर देती है due to doctor stoppage इन दोनों female fighters की बीच में fight actually में काफी अच्छी जारी थी जहाँ पर दोनों fighters back and forth एक दूसरे को punches थो कर रहे थे जिदर हम देख सकते थे कि मेसी थोड़ी सी technical है whereas हमेशा की तरह मायरा ब्युनो सिल्वा try कर रही थी कि वो मेसी के उपर big punches को land करे और kind of this fight को एक dirty fight बनाए यानि कि brawl fight बनाए और वैसे round 1 में ये work भी किया जिदर वो जादा big punches को throw कर रही थी और मेसी वहाँ पर mostly देख रही थी कि वो अपने jab को establish करे और मायरा सिल्वा को अंदर आते हुए counter करे बट unfortunately ये fight complete नहीं हो पाई जहाँ पर round 2 में मेसी मायरा को ground में लेके जाती है और वहाँ से वो बहुत ही big elbow को throw करती है जिसकी वज़े से मायरा बिनो सिल्वा के right eye के उपर एक बहुत ही big cut open हो जाता है जिदर डॉक्टर इस cut को देखने के बाद ये ब fight मुझे थोड़ी सी entertaining fight लग रही थी but anyways due to doctor stoppage मेसी शिशान इस fight को win कर जाती है और moving on to the next fight तो ये fight थी light heavyweight division की जहाँ पर Roman डुलिट से इस fight को win कर जाता है by unanimous decision अब वैसे तो दोनों fighters ये fight एक short notice में कर रहे हैं but अगर Roman डुलिट से के बारे में बात करें तो उसने तो Anthony Smith से भ fight heavyweight division में fight कर रहा था तो ये win Roman की मेरी opinion में और भी बड़ी win बन जाती है but यहाँ पर मैं Anthony Smith से काफी disappoint हुआ क्योंकि वो Roman डुलिट से इसे भी पहले gas out हो गया उसके starting के पहले दो rounds में तो punch ही land नहीं हो रहे थे जहाँ पर अपनी feet में Roman डुलिट से काफी fast था वो continuously Anthony Smith को tag करते रहा और round 1 और round 2 में उसने काफी अच्छी fight की जिदर वो Anthony Smith के सारे big shots को dodge कर रहा था और खुद के big shots को land कर रहा था जहाँ पर couple of times इन shots में Anthony Smith को hurt भी कर दिया था I thought a fight Anthony Smith के लिए एक golden opportunity थी बट ना तो वो इस fight में wrestling करता है उसने अपने jab को भी find round 3 में किया था जिससे यह पत जहाँ पर लोग थोड़ से confused हैं कि जो रोमन डुलिट से ने knee को throw किया क्या वो legal नी थी या फिर illegal नी थी तो मुझे तो यहाँ पर ऐसा लगता है कि यह knee एक legal नी थी क्योंकि अगर हम Anthony Smith की left leg को देखें तो यह knee land होने के time मुझे लगता है Anthony Smith की लेग अभी तक ground को touch नी क्योंकि यह obvious था कि रोमन डुलिट से इस round में थोड़ा सा tired हो जाएगा बट still इस round में भी रोमन डुलिट से ने काफी अच्छे पंचिस को land किया है और इसलिए overall इस fight को वो win कर जाता है by unanimous decision जहाँ पर अब उसके पास दो options आ चुके हैं जिदर वो top 10 middleweight division में भी fight कर सकता है and top 10 light heavyweight division में भी आफ fight कर सकता है बट overall अगर इस fight की बात करें तो ये fight मेरी opinion में एक काफी average fight थी जहाँ पर moving on to the next fight तो ये fight थी go main event की जहाँ पर finally हमें एक entertaining fight देखने को मिलती है जिदर Diego Lopez इस fight को win कर जाता है by unanimous decision तो Diego Lopez versus Dan Iggy की fight एक catch weight fight में होती है जहाँ पर 145 की जगा ये fight होती है 165 pounds में तो दोनों ही fighters को huge respect जहाँ पर अगर हम fight के बारे में बात करें तो ये fight काफी entertaining और back and forth fight रही है especially अगर round 3 के बारे में बात करें जहाँ पर Diego Lopez इस round में tired हो गया था वो fade out होने लग पड़ा whereas Dan Iggy के point of view इससे देखें तो ये round उसके लिए काफी अच्छा गया starting of the fight में Diego Lopez बहुत ही powerful और काफी fast fighter है और यही चीज़ हम इस fight में भी देख सकते थे जहाँ पर वो Dan Iggy के उपर continuously hooks और uppercuts को थो कर रहा होता है और वो पूरी try करता है Dan Iggy को finish करने की बट अभी तक अपने career में कभी भी Dan Iggy के finish नहीं हुआ और यहाँ पर भी हम देख सकते थे कि इन punches को लेने के बाद भी Dan Iggy के काफी काम रहा और वो basically starting के rounds में counter game को खेल रहा था दोनों ही fighters ने यहाँ पर एक दूसरे के उपर big punches को land किया है बट क्यूकि दोनों की chin काफी strong chin है तो दोनों में से कोई भी fighter होट नह चुक है और इस head kick के बाद वो Dan Iggy को ground मिले के चले जाता है round 1 के बाद round 2 और फिर round 3 इन तीनों rounds में हमें एक pattern देखने को मिला और वो यह था कि हर round Dan Iggy के chances और ज़्यादे increase होते जा रहे थे और क्यूंकि डिगलों पे starting के round में बहुत ही ज़्याद energy को use करता है वो एक काफी wild fighter है जो हमेशा देखते हैं अपने opponent को knockout करने का तो इसलिए उसने starting के rounds में इतनी energy को use कर दिया था कि जब round 3 को हम देखते हैं तो यहाँपर Danny के उसे cage की side push करता है और जैसी ही Diego Lopez back out होता है Danny के उसके उपर big punches को land करने लग पड़ता है उसके jab से Diego Lopez का head snap back हो रहाता है और यह clear ह हो चुका था कि Diego Lopez काफी ज़्यादा gas out हो चुका है अगर तो यहाँपर Danny के और ज़्यादा heavy shots को throw करता तो यह fight over भी हो सकती थी but round 3 के last couple of minutes ground में जाते हैं जहाँपर Diego Lopez basically survive करने का देखता है और इसलिए overall voice fight को win कर जाता है by unanimous decision और moving on to the next fight तो यह fight थी main event fight जहाँपर Alex Pereira light heavy weight belt क retain करता है यीरी प्रोहासका को knock out करके काफी insane win by Alex Pereira उसने end of the round 1 में यीरी प्रोहासका को बुरे तरीके से hurt कर दिया था और मुझे नहीं लगता कि ये left took लेने के बाद यीरी प्रोहासका 100% recover हो पाया था जहाँपर round 2 के 5 ही seconds में Alex Pereira एकदम से switch करके head kick को throw करता है और ये head kick इत fight को stop कर देता है जहाँपर still light heavyweight division का champion Alex Pereira बनता है मैं जरह भी किसी से नहीं सुनना चाहता कि Alex ने कोई magic को use किया है ये complete a clean fight थी जहाँपर round 1 के ही starting से हम देख सकते थे कि Alex Pereira थोड़ा सा जाधा power को use कर रहा है वो जाधा punches को भी throw कर रहा है और इस बार वो यीरी प्रोहासका क प्रेशर से इतना जाधा back down भी नहीं हो रहा था इवन जब Alex Pereira यीरी के pressure से back down भी हुआ तो वहाँ पर भी Alex Pereira ने काफी big punches को swing किया है जहाँपर mid of the round 1 में एक moment ऐसे आती है जिदर वो यीरी प्रोहासका को clean catch करता है अपने hook से बट यहाँपर difference इतना था कि वो left hook नहीं बलक के level पर है whereas Alex Pereira already kick को connect कर चुका है तो एक precise fighter के against जो जब भी clean connect करता है तो most of the time उसके fighters knock out होते हैं ऐसे fighters के against अगर guard नीचे होगा तो definitely यह एक बहुत ही बड़ी problem है अब फिर से fight देखने के बाद यह notice होता है कि round 1 की last second में जो Alex Pereira अपने left hook से यीरी प्रोहासका को knock down करता है वो Alex ने इस round में पहले भी couple of times strike किया बट या तो फिर वहाँ पर उसका left hook miss हो गया और जो उसका left hook connect हो रहा था उसमें जादा power और वो clean left hook नहीं था बट स्टिल जब भी ये connect हुआ है तो यीरी प्रोहासका थोड़ा सा stun हुआ था ये rematch Alex ने इस वेसी किया like वो यीरी प्रोहासक अपने punches को जादा connect कर रहा था बट इस rematch के बारे में बात करें तो यहाँ पर Alex परेरा यीरी की power को कोई भी respect नहीं देता है और जब भी यीरी प्रोहासका कुछ throw कर रहा था तो ऐसा लग रहा था कि Alex परेरा बिलकुल ही unfaced है Alex परेरा जो अपने left hand से jab to the body throw करता है वो strike मुझे काफी underestimated लगती है क्योंकि जादा लोग इस punch के बारे में बात नहीं करते हैं बट actually मैं जब हम देखें तो पहले Alex परेरा अपने left से body पर जाता है और इन punches को block करने के लिए जैसे ही opponents के hand थोड़ से down जाते हैं तो फिर इरी परेरा के body को target करने लग पड़ा तो फिर round 1 के end में ऐसी movement आती है जहाँ पर यही left hook उसका clean land होता है इरी पर इरी परेरा का knockdown हो जाता है इन फैक्ट उपर से हमें इस fight में Alex परेरा का थोड़ा सा clinch work भी देखने को मिलता है जहाँ पर पहली fight से सीखने के बाद वो इस और वो इरी परेरा को take down करने नहीं देता है तो overall भी Alex परेरा ने ये fight पहली fight के comparison में बहुत ही अच्छी की है जहाँ पर काफी लोग है भूल चके थे कि not only left hook बट क्योंकि Alex परेरा kickboxer भी है तो वो अपनी knees या फिर kick से भी opponent को finish कर सकता है और यहाँ पर fight में हमने यही देख तो right now भी अगर हम देखें तो ऐसा लग रहा है Alex परेरा unstoppable fighter है वो अपनी हर एक light heavyweight fight से और भी जादा improve हो रहा है और ऐसे fighters हम बहुत ही कम देखते हैं जो एकदम से UFC में आने के बाद इतना जादा कुछ अचीब कर जाते हैं और Alex परेरा भी यहाँ पर short period of time में ही UFC का legend बन तो पहले overall यह card बहुत ही boring बन रहा था बट फिर co main event और specially main event ने जो deliver किया है वो देखने के बाद मैं इस card की जादा बुराएं नहीं करूँगा यह card मेरे लिए ठीक है Alex परेरा काफी अच्छेवे से win किया है तो मैं तो काफी happy हूँ बट what about you guys तुमें यह card कैसा लगा तुम